Hello everyone, my name is Trivesh. एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट। स्टार्टिंग से काफ़ी सारे लोग हैं जो क्लास नहीं ज्वाइन कर पाए हैं और वो लोग चाहते हैं कि हमें बेस से मिले। ऑन दी अदर हैंड ऐसे लोग हैं जो सैटरडे संडे का जिनके पास टाइम है, ठीक है, तो उन लोगों के लिए जो सैटरडे संडे ही क्लास चाहते हैं और वो बिल्कुल बेसिक से चाहते हैं, तो अभी हमें एक क्लास लेकर आ रहा हूँ जो कि हर सैटरडे संडे को होगी रात को दस बजे, ठीक है। अभी क्लास में इस सैटरडे मतलब आज से शुरू करने वाला था, लेकिन अभी उसमें एनरोलमेंट थोड़े कम है, थोड़े कुछ सीट्स अवेलेबल हैं। तो मैं चाहता हूँ कि ऐसा ना हो कि मैं अभी शुरू कर दूँ और फिर बाद में उन लोगों को प्रॉब्लम आए, ठीक। तो मैं सिर्फ इस वीक का टाइम और लेकर चल रहा हूँ। नेक्स्ट वीक से सैटरडे से रात को दस बजे वो क्लास चालू हो जाएगी। और डाउट ये रह सकता है कि सैटरडे संडे सिर्फ दो क्लासेस में उसको कैसे कवर करेंगे, वो कवर हो जाएगा, डोंट वरी, ठीक है। चीज़ें थोड़ा तेज़ चलेंगी, उसमें नोट्स मैं शेयर करूंगा, फिर हम डिस्कस करेंगे, तो उसमें कवर हो जाएगा। और थ्रू द वीक आपको प्रैक्टिस करने का मटेरियल भी रहेगा कि मुझे क्या प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। तो अगर आप लोग सैटरडे संडे की क्लासेस में चाहते हो कि चलो ठीक है पूरे वीक हमारा पॉसिबल नहीं हो पाएगा, लेकिन वीक में दो दिन सफिशिएंट हैं, तो आप उनको दे सकते हो, ठीक। चलिए तो आज की हम क्लास शुरू करते हैं। देखिए पहला सेंटेंस है, मैं अपनी भावनाएं भी ठीक से नहीं बता पा रहा हूँ, ठीक है। मैं अपनी भावनाएं ठीक से नहीं बता पा रहा हूँ। अभी हमारी एक क्लास चल रही है मॉडल्स के ऊपर, तो मॉडल्स में मैंने यही बोला था कि ये क्या है, ये अपनी एबिलिटी बता रहा है, स्पेसिफिक एबिलिटी है, ठीक है, मतलब अभी की बात कर रहा है। तो हिंदी में भी जब हम किसी स्पेसिफिक एबिलिटी की बात करते हैं, एक तो होगी जनरल एबिलिटी। जनरल एबिलिटी क्या होती है कि मैं फ्रेंच नहीं बोल सकता, तो मैं ऐसे नहीं कहूँगा I am not able to speak French. ऐसे सेंटेंस में कैन थोड़ा प्रिसाइजली सही रहता है कि I can not speak French. लेकिन अब ये कह रहा है कि मैं अपनी भावनाएं ठीक से नहीं बता पा रहा हूँ, तो ये अभी नहीं कर पा रहा है, ऐसा नहीं है कर ही नहीं सकता, कर सकता है, लेकिन वो चीज़ अभी नहीं कर पा रहा है। तो यहाँ पर एबल टू का यूज़ ज़्यादा सही रहता है। So I am not able to speak out even my feelings properly, ठीक है। कई जगह हम ऐसा पढ़ते हैं, ऐसा देखते हैं, जो इवन होता है वो सेंटेंस के शुरुआत में लगाते हैं, लेकिन ये कोई थंब रूल नहीं है कि ऐसा ही होगा हमेशा। इवन को आप सेंटेंस के शुरू में या बीच में भी लगा सकते हो, डिपेंड करता है काफ़ी सारे एस्पेक्ट्स के ऊपर। तो मैं अपनी भावनाएं भी ठीक से नहीं बता पा रहा हूँ, I am not able to speak out even my feelings और प्रॉपरली, ठीक से। सेंटेंस कौन सा है? सेंटेंस है ये एक state of being, I am not able to do this, so I am not able to speak out. Speak out मतलब अंदर की चीज़ को बाहर बोल देना, speak out. So I am not able to speak out even my feelings properly. ये कह रहा है भावनाएं महसूस करने की चीज़ हैं, बोलने की नहीं। भावनाएं महसूस करने की चीज़ हैं, बोलने की नहीं, ठीक है।
अब मैंने कई बार क्लास में ये चीज़ बोली हुई है कि जैसे हम ये बोलते हैं कि तुम्हें कैसा महसूस हो रहा है, मैं अच्छा महसूस कर रहा हूँ। हालांकि बहुत एक्सेप्टेबल है कि आप इसको ऐसे बोल सकते हो कि how are you feeling, I am not feeling good, I am not feeling well. लेकिन अगर बिल्कुल देखा जाए डीप में तो ये I am feeling good, I am not feeling good, ये सही नहीं है। आप इसको बोलोगे I feel good या फिर I don't feel good, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर जो फीलिंग टर्म होती है, फीलिंग जो होता है वो एक भावना के सेंस में आता है कि उसकी फीलिंग, ये मेरी फीलिंग है, गट फीलिंग है। तो जो फीलिंग होता है वो एक भावना के सेंस में ज़्यादा निकल कर आता है इंस्टेड ऑफ महसूस। इसीलिए वहाँ पर सेंटेंस को बोला जाता है कि how do you feel today, और अगला बंदा ये बोलता है I feel good या फिर I don't feel good, ठीक है। तो भावनाएं महसूस करने की चीज़ है। यहाँ पर फीलिंग्स are और फीलिंग इज भी हो सकता है, फीलिंग इज, लेकिन भावनाएं की बात हो रही है, ज़्यादा की बात हो रही है, तो यहाँ पर आर आ जाएगा। Feelings are something to feel, भावनाएं महसूस करने की चीज़ हैं, नॉट टू स्पीक आउट, बोलने की नहीं, ठीक है। तुम्हें किसी और को ढूंढना चाहिए, तुम्हें किसी और को ढूंढना चाहिए। तो यहाँ पर जब हम किसी को कोई सलाह देते हैं तो हम क्या बोलते हैं, वहाँ पर शुड का इस्तेमाल करते हैं। तो सेंटेंस क्या बनेगा, यू शुड फाइंड, तुम्हें ढूंढना चाहिए, you should find someone else, किसी और को, ठीक है। तो यहाँ पर शुड का यूज़ इस तरीके से हुआ है। चाहिए रटना नहीं है कि चाहिए आएगा तो शुड का ही यूज़ हम करेंगे कि मुझे ग्ला-, एक गिलास पानी चाहिए, मुझे थोड़ा टाइम चाहिए, वहाँ पर हम शुड का इस्तेमाल नहीं करेंगे। तुम्हें किसी और को ढूंढना चाहिए, you should find someone else. मुझे लगता है मैं तुम्हारे लायक नहीं हूँ, ठीक है। तो मुझे लगता है, लगता कैसे है, थिंक, सोच के। लगना अलग-अलग टर्म में अलग-अलग तरीके से होता है। कोई चीज़ अगर आपको देख कर लगती है तो सिंपल लुक आएगा, सोचकर थिंक, महसूस होकर फील, दूर से देखकर अपीयर, टेस्ट करके टेस्ट, स्मेल करके स्मेल्स, ठीक है। तो अलग-अलग तरीके से अलग लगना होता है, लेकिन हिंदी में हम लगना वर्ड ही यूज़ करते हैं। तो मुझे लगता है ये कैसे लगेगा, सोच के, महसूस करके। तो थिंक या फील का दोनों में से किसी भी चीज़ का यूज़ कर सकते हो। हमने कर दिया थिंक, आई थिंक, मुझे लगता है मैं तुम्हारे लायक नहीं हूँ, आई डोंट डिजर्व यू। अच्छा ये दो बार आ गया क्या, ठीक है। इसने कहा कि मैंने तुम्हारे लिए एक अच्छा लड़का ढूंढा है, मैंने ढूंढा है। अब यहाँ पर एक छोटी सी चीज़ मैं डिस्कस करना चाहूँगा। आज ही की बात है कि एक बच्चे ने मुझसे वही बोला कि सर मेरे को ना पास्ट इंडेफिनिट, पास्ट परफेक्ट और प्रेजेंट परफेक्ट में समझ में नहीं आता फ़र्क क्या है, ठीक है। अगर मोटा-मोटा देखा जाए, दूर से देखा जाए तो होता क्या है, पास्ट इंडेफिनिट होता है या था, ये थी, ये थे।
प्रेजेंट परफेक्ट होता है चुका है, चुकी है, लिया है, ली है, या है, ये है। और जो पास्ट परफेक्ट होता है, पास्ट परफेक्ट भी या था, ये थी, चुका था, चुकी थी, लिया था, ली थी का सेंस लेकर चलता है। अब वो तो चलो ठीक है, लेकिन फ़र्क क्या है इनमें वो समझते हैं। फ़र्क ये है, अगर मैंने कोई काम पास्ट में किया, वो पास्ट में ही ख़त्म हो गया, उस चीज़ का प्रेजेंट से अब कुछ लेना देना नहीं नहीं है, सॉरी, ठीक, तो वो हुआ पास्ट इंडेफिनिट। जैसे कि कल मैंने उसको देखा था, आई सॉ हिम येस्टरडे, ठीक है, तो इसका अब प्रेजेंट में कोई असर नहीं है, बस मैंने उसको देखा था तो आई सॉ, अरे कल मैंने चाय पी थी, इतनी बढ़िया चाय थी, बहुत बढ़िया, तो last day I had a tea, तो चाय पी थी, उसका अभी कोई असर नहीं है। पास्ट में काम हुआ, पास्ट में ख़त्म हो गया। आई टुक अ बाथ, कल मैं नहाया था, कल मैं नहीं नहाया था, I didn't take a bath yesterday. इसका प्रेजेंट में कोई असर है? कुछ नहीं है। लेकिन कोई ऐसा काम जो मैंने किया पास्ट में, असर अभी भी है। जैसे कि मैं नहा लिया हूँ, चाहे मैं नहाया दो तीन घंटे पहले ही हूँ, लेकिन अभी भी मैं नहाया हुआ हूँ, तो मैं नहा लिया हूँ, मुझे अब दोबारा नहीं नहाने की ज़रूरत है, ठीक है। अरे ये मूवी मैंने देख ली है, या फिर मैं इस मूवी को देख चुका हूँ। अब वो जो मूवी है देखी तो मैंने पास्ट में ही है, लेकिन उसका असर अभी भी है। असर क्या है मुझे पता है, इसकी स्टोरी क्या है, इसमें सस्पेंस क्या है, तो वो चीज़ मुझे सारी पता है, तो वो अब मुझे दोबारा नहीं देखनी। तो काम किया पास्ट में, शायद मैंने एक महीना पहले देखी हो या एक साल पहले देखी हो, लेकिन उसका असर अभी भी है। तो ऐसे सेंटेंस में हम खुद ही हिंदी में चुका है, चुकी है, लिया है, ली है, या है, ये का यूज़ करते हैं। On the other hand past perfect क्या होते हैं? पास्ट परफेक्ट होता है पास्ट का पास्ट, कि हम ऑलरेडी एक पास्ट के सेंटेंस की बात कर रहे हैं और उसके पास्ट में चले गए कि जब मैंने तुम्हें देखा था, नहीं जब मैंने तुम्हें आवाज़ लगाई थी तो तुम चले गए थे, तो कोई काम पास्ट में पहले हो गया था। मेरे स्टेशन पहुंचने से पहले ट्रेन चली गई थी, तो मैं स्टेशन पहुंचा नौ बजे, स्टेशन और ट्रेन चली गई साढ़े आठ बजे, तो मतलब ट्रेन पहले चली गई फिर मैं वहाँ पहुँचा। तो जब मैं पास्ट की बात बता रहा हूँ कि जब मैं स्टेशन पहुँचा, ये पास्ट की बात है, ट्रेन जा चुकी थी, तो कोई काम अगर उससे पहले हो चुका था, हो गया था, वो होता है पास्ट परफेक्ट, ठीक है। चलिए, तो मैंने तुम्हारे एक अच्छा लड़का ढूंढा है। अब इसने ढूंढा तो होगा, शायद रात को देखा हो, कल देखा हो या दो दिन पहले देखा हो, लेकिन अभी असर है उसका कि लड़का मैंने ढूंढ लिया है, देखते हैं अभी उस चीज़ का। So I have found a nice guy for you. I have found, search का यूज़ नहीं करेंगे, कर सकते हो, चलो यहाँ पर कर सकते हो, ठीक है। So I have found a nice guy for you. एक बार देख तो लो, अब एक बार ये कर तो दो यार, मेरी बात तो सुन लो, एक बार तो सुन लो यार। तो ये जो तो का यहाँ पर जो सेंस है ना, ठीक है, सुन तो लो, खा कर तो देख लो, ठीक है, इसको हम बोलते हैं एटलीस्ट, कम से कम। ये जो कम से कम ये तो देख लो, कम से कम वो तो कर लो, तो ये जो पूरा सेंस आता है ये एटलीस्ट लेकर चलता है। तो एक बार देख तो लो, तो सेंटेंस ये है कम से कम यार एक बार देख तो लो, ठीक है। तो have a look, have a look का मतलब होता है बस देख लेना। So have a look at least, ठीक है। So have a look at least कि एक बार देख तो लो कम से कम। इसने आईआईटी किया है और वो भी बैंगलोर से, ठीक। अब देखो वही चीज़ आ गई, इसने आईआईटी किया है। आईआईटी इसने शायद चार पाँच साल पहले या दस साल पहले कभी भी किया होगा, लेकिन ये बंदा अभी भी आईआईटी तो ग्रेड, आईआईटी ग्रेड तो है अभी भी है, तो इसलिए यहाँ पर सेंस है कि इसने आईआईटी किया है। सेंटेंस ये नहीं हुआ कि इसने आईआईटी किया था, सेंटेंस आया कि इसने आईआईटी किया है। So he has done IIT, he did IIT नहीं आएगा, he has done IIT and that too, अच्छा फ्रॉम भी आएगा, फ्रॉम बैंगलोर, इसमें फ्रॉम रह गया है, दैट टू और वो भी उस सेंस में, ठीक। तो वैसे तो इसको ऐसे ही यूज़ करते हैं दैट टू और वो भी, और अगर आपको वैसे समझना हो तो वो के लिए दैट आ गया, भी के लिए टू आ गया, that too from Bangalore, Bangalore से, ठीक है। नेक्स्ट सेंटेंस, और अब एक एमएनसी में काम कर रहा है, एक सेकंड रुकना, हाँ जी। तो सेंटेंस है और अब एक एमएनसी में काम कर रहा है। एमएनसी मतलब मल्टीनेशनल कंपनीज, ठीक है। इस मूवी के अभी सबटाइटल की जब मैं देख रहा था, जब आ रहे थे, तो उन्होंने क्या कर रखा था, and working in a MNC, a MNC लिखा हुआ था, जो कि गलत होता है, एन एमएनसी होता है। देखो हमने क्या रटा हुआ है बचपन से, ए ई आई ओ यू, इससे अगर कोई वर्ड शुरू हो रहा है उससे पहले एन लगा दो और बाकी वर्ड से पहले अ लगा दो, लेकिन ये चीज़ सही नहीं है। बात A E I O U words की नहीं होती है, बात होती है साउंड की, ए आ ई उ, ये साउंड की बात होती है, ए ए आ ई उ, ये जो साउंड है ना, अगर कोई वर्ड इन साउंड्स के साथ शुरू होता है तो वहाँ पर हम क्या लगाते हैं, एन लगाते हैं, वरना अ लगाते हैं। अब जैसे ए ई आई ओ यू, इसमें एक वर्ड है यू, ठीक है, यू से अम्ब्रेला भी होता है, यू से यूनिवर्सिटी भी होती है, ठीक है। लेकिन अगर मैं अम्ब्रेला की बात करूं उससे पहले एन लगाया जाता है और यूनिवर्सिटी से पहले अ लगाया जाता है। क्यों? क्योंकि जो अम्ब्रेला है वो शुरू किससे हो रहा है, अ, अ की आवाज़ से, अम्ब्रेला, ठीक है, अम्ब्रेला, तो वो अ की आवाज़ से शुरू हो रहा है, that why, that's why we use an before that. और अगर मैं बात करूँ यूनिवर्सिटी की, so what is the sound when we pronounce university, य, यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी, तो य की जो साउंड है वो ए आई यू में कहीं नहीं आ रही है, that is the reason we need to use only a, a university, ठीक। तो यहाँ पर एम एन सी, ए, एम एन सी, तो अ, ए की आवाज़ से शुरू हो रहा है ए, और अब एक एम एन सी में काम कर रहा है and working in an M N C now.
ठीक है, सब्जेक्ट नहीं लगाया है, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि यहाँ पर एक अंडरस्टूड वाली चीज़ है। And he is working with an M N, M N C या फिर he is working for an M N C. हालांकि अगर ग्रामेटिकली देखा जाए तो यहाँ इनका यूज़ भी नहीं होना चाहिए, यहाँ पर फॉर, विद या एट का यूज़ होना चाहिए। ये प्रेपोजिशन के हिसाब से गलत है। So he is working at an M N C ये होता है, या फिर फॉर या फिर विद। लेकिन मुझे इसमें बिल्कुल भी दिलचस्पी नहीं है। अब लड़की ने कहा लेकिन मुझे इसमें बिल्कुल भी दिलचस्पी नहीं है, but I am not interested in this at all. At all का मतलब बिल्कुल भी, कतई, एट ऑल, ठीक है। I don't like him at all, मैं उसको बिल्कुल भी पसंद नहीं करता। इसकी इसकी जगह व्हाटसोएवर का भी यूज़ कर सकते हो। एट ऑल की जगह हम व्हाटसोएवर का भी यूज़ कर सकते हैं कि I don't like him at all या फिर I don't like him whatsoever, ऐसे भी सेंटेंस को हम बोल सकते हैं। तो पूरा सेंटेंस हमारा क्या बना, लेकिन मैं इसमें बिल्कुल भी दिलचस्पी नहीं, मुझे इसमें बिल्कुल भी दिलचस्पी नहीं, but I am not interested in this at all. अगर मैं कभी शादी करूंगी तो सिर्फ राहुल से करूंगी। अगर मैं कभी शादी करूंगी तो सिर्फ राहुल से करूंगी। इफ़ आई एवर मैरी, ठीक है, या तो गेट मैरिड का यूज़ करो या फिर सिर्फ मैरी का यूज़ करो। यहाँ पर भी लोग बहुत गलतियाँ करते हैं। तो अगर मैं कभी शादी करूँगी, इफ़ आई एवर, एवर का मतलब कभी, so if I ever marry, अगर मैं कभी शादी करूँगी, कहाँ गया, I will only marry Rahul. ये जो सेंटेंस है, ये सेंटेंस क्या है, कंडीशनल सेंटेंस है, टाइप वन कंडीशनल। तो पहले क्लॉज में हम विल का यूज़ नहीं करेंगे, वो जाएगा प्रेजेंट में, ठीक। तो इसमें क्या हुआ, if I ever marry, if I will ever marry नहीं आएगा, if I ever marry I will only marry Rahul, मैं राहुल से ही शादी करूंगी। तुम वही रट क्यों लगा रही हो, मतलब वही चीज़ को बार बार क्यों रिपीट करे जा रही हो, वही रट आप क्यों लगा रही हो, वो सेंस आया। So why are you repeating the same story, ठीक है, वाई आर यू रिपीटिंग। और अगर यहाँ पर आप ऐसे भी बोलो ना कि why have you been repeating the same story again and again, तो वो सेंटेंस भी बिल्कुल सही है। So why are you repeating the same story, तुम एक ही चीज़ बार बार क्यों दोहरा रही हो, क्यों रिपीट कर रही हो। एक सेकेंड, चलो तो ये थी आज की वीडियो, आज की स्टोरी। आई होप वीडियो आपको फुल रही होगी। कोई डाउट कोई क्वेरी हो तो do let me the comment section. Video पसंद तो लाइक कीजिए, नए हैं लाइक सब्सक्राइब दोनों कीजिए। Thank you.